Hello friends, welcome back to my YouTube channel. आज मैं आपके साथ ढाबा स्टाइल पालक पनीर की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। ये देखिए, मैंने आधा किलो पालक को दो तीन बार अच्छी तरीके से पानी से धो लिया है। ये दो छोटी प्याज को छील रखा है। दूसरी तरफ़ दो छोटे टुकड़े अदरक, तीन चार लहसुन, दो टमाटर, इनको धो के छील के रखा हुआ है। और अब हम एक भगोने में आधा भगोना पानी गुनगुना होने के लिए चढ़ा देंगे। इसमें हम अपनी पालक डालेंगे। ये देखिए, पानी चढ़ा देंगे। दूसरी तरफ़ अब हम जो हमारे अदरक, लहसुन, टमाटर, इसको सब ग्राइंड करने के लिए रख देंगे। टमाटर भी डाल देंगे इसमें काट के और चार चार पाँच काजू डाल के इसका पेस्ट बना लेंगे। ये जो हमने पानी बॉईल होने के लिए चढ़ाया था, जब गर्म हो जाएगा तो हम इसमें नमक डाल देंगे और अपनी गैस बंद कर देनी है। उसके बाद हम जो हमारी धुली हुई पालक है वो इसमें दो मिनट के लिए डालना है। आपको उबालना बिल्कुल भी नहीं है। पानी गर्म होने के बाद दो गैस बंद करने के बाद सिर्फ़ दो मिनट के लिए इसको डालना है और फिर दूसरे भगोने में हम ठंडा पानी रख देंगे। ये देखिए, ये पालक निकाल के जो हमने ठंडा पानी रखा है, ये देखिए एक भगोने में ठंडा पानी है, उसमें हम इसको डाल, उसमें इसको डाल देंगे और दो मिनट के लिए इस ठंडे पानी में इसे डाल डला रहने देंगे। उसके बाद ये देखिए, दो लौंग, एक छोटा टुकड़ा दालचीनी, एक तेज़पत्ता, दो लाल मिर्च के, लाल मिर्च, साबुत लाल मिर्च और जो हमारी प्याज थी उसको मैंने बारीक काट लिया है, चॉप कर लिया है। अब हम सब्ज़ी बनाना स्टार्ट करते हैं। गैस पे कढ़ाई रख देंगे, उसमें मैंने एक बड़ा चम्मच सरसों का तेल डाला है। ये देखिए ये देखिए पालक को जो हमारी रखी हुई थी उसको पीसने के लिए पालक डाल दी है। इसमें एक मुट्ठी के आसपास धनिया है और दो हरी मिर्च है। धनिया ज़रूर डालिएगा, बहुत अच्छा ढाबा स्टाइल स्वाद आएगा। हरी मिर्च, धनिया, पालक तीनों को मिक्स करके पीसिएगा। ये देखिए हमारा तेल हो गया है। अब इसमें सारे खड़े गरम मसाले डाल देंगे। जब मसाले हो जाएँगे तो जो हमारी कटी हुई प्याज है वो डालेंगे और इसे अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। ये देखिए धनिया, पालक और मिर्ची का पेस्ट बन गया है। ये प्याज को हमें अच्छे से गोल्डन ब्राउन करना है। ये प्याज हमारी गोल्डन ब्राउन हो गई है। जो टमाटर, अदरक, लहसुन और काजू को जो पेस्ट बनाया था वो डाल देंगे इसमें और इसे अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। ये देखिए, डाल के अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। साथ के साथ ही अब हम इसमें अपने मसाले भी डाल देंगे। स्वाद के अनुसार से नमक डालना है। एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालिएगा। कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर है ये। पालक पनीर है इसलिए हल्दी एक चुटकी ही डालिएगा आप इसमें। एक चुटकी हल्दी, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला, ये सब मसाले डाल दिए हमने और इसको अच्छी तरीके से हम मिक्स करेंगे। और जब तक टमाटर से ऑयल नहीं निकलने लगेगा तब इसे ढक्कन ढक के अच्छी तरीके से इसे पकाएँगे। बीच बीच में चलाते जाइएगा आप। ये देखिए ये देखिए हमारा मसाला पक रहा है अच्छे से। बीच बीच में चलाते जाइएगा, नहीं तो नीचे लगने का डर रहेगा। ये ये देखिए, हमारे मसाले ने ऑयल छोड़ दिया है, मैं आपको जूम करके दिखा रही हूँ। हमारे मसाले ने तेल छोड़ दिया है। अब हम इसमें पालक, धनिया और मिर्ची का जो पेस्ट बना रखा था वो इसमें डाल देंगे। अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। ये देखिए, अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद इसे 10 मिनट पालक को अच्छी तरीके से इन मसाले के साथ पकाएँगे। बीच बीच में चलाते जाइएगा आप लगातार, नहीं तो 10 मिनट के लिए छोड़ दें, फिर नीचे लग सकता है। ये देखिए बीच बीच में चलाते हुए पालक को हम 10 मिनट अच्छे तरीके से पकाएँगे। ये ये हमारी पालक पक रही है। सो एक बार मेरे कहने पे recipe ज़रूर ट्राई करिएगा और कमेंट बॉक्स में लिखिएगा बनने के बाद कैसी लगी आपको। ये देखिए, ये हमारी पालक हो गई है, पालक हो गई है। अब हम इसमें पानी डालेंगे। पानी आपको गर्म पानी डालना है या लुक वार्म वाटर डालना है, हल्का गर्म पानी, ठंडा पानी मत डालिएगा। जितनी ग्रेवी आपको चाहिए उतना पानी डालिएगा। मैंने डेढ़ गिलास पानी डाला है। अब इसे हम पानी को, अब इसे सब्ज़ी को हम अच्छी तरीके से बॉईल होने देंगे। ये देखिए, सब्ज़ी को हम पकाएँगे। उसके बाद जितनी ग्रेवी हमको चाहिए सब्ज़ी में उतनी ग्रेवी होने के बाद हम इसमें क्रीम डालेंगे। अगर आपके पास बाज़ार की क्रीम ना हो तो आप मलाई भी डाल सकते हैं। क्रीम जब डालिएगा तो गैस गैस की फ्लेम स्लो पे रखिएगा और डालते ही लगातार आपको चम्मच से ऐसे चलाना है जैसे मैं चला रही हूँ। एक मिनट के लिए भी छोड़ना नहीं है, नहीं तो आपकी सब्ज़ी में दाने दाने क्रीम फट सी जाती है, इसलिए लगातार चलाते रहिएगा पाँच मिनट। ये देखिए, ये हमारी सब्ज़ी हो गई है। अब हम इसमें पनीर डाल देंगे आखिरी में। पनीर डाल के मिक्स करेंगे, पाँच, दो मिनट, तीन मिनट पकाएँगे। सबसे लास्ट में हम इसमें एक चम्मच बटर डालेंगे। रिच फ्लेवर अच्छा सा फ्लेवर आएगा बटर डालने के बाद और इसे मिक्स करेंगे। ये हमारी पालक पनीर बनके तैयार है। सो मेरी recipe अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करिएगा और ये recipe ज़रूर ट्राई करिएगा। Thank you for watching.